दोस्तों, अगर आपने RAILWAY GROUP D के एक लाख तीन हज़ार सात सौ उनहत्तर पदों के लिए आवेदन किया है तो इस वीडियो को आप अंत तक पूरा देखें, क्योंकि अभी अभी रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की ओर से RRC Group D के पदों के लिए आवेदन करने वाले सभी अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ी अपडेट जारी हुई है। जैसा कि आप सभी को पता है, बीते चार पाँच दिनों से दिल्ली में RAILWAY GROUP D के छात्र रेलवे के खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं। दोस्तों, RAILWAY GROUP D के पाँच लाख अभ्यर्थियों के फॉर्म रिजेक्ट किए गए और इन सभी अभ्यर्थियों का कहना है कि इनका फॉर्म फोटो और सिग्नेचर की वजह से रिजेक्ट किया गया है, बल्कि उन्होंने सेम फोटो और सिग्नेचर RRB NTPC का फॉर्म भरते वक्त किया था, वहां पर उनका फॉर्म एक्सेप्ट किया गया और यहां पर RAILWAY GROUP D में फॉर्म रिजेक्ट किया गया है। RAILWAY GROUP D के छात्रों ने इलाहाबाद हाईकोर्ट में केस भी दायर किया है। अब RAILWAY GROUP D छात्रों को नहीं दिया जाएगा modification link, ऐसा रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड का कहना है। जैसा कि आप देख सकते हो, आज के न्यूज़पेपर की यह सबसे बड़ी अपडेट है। यहाँ पर आप देख सकते हो, बीते चार दिनों से जंतर मंतर पर रेलवे के खिलाफ ग्रुप डी परीक्षा में तस्वीर और सिग्नेचर के नाम पर बाहर कर दिए गए छात्रों द्वारा modification link दिए जाने की मांग को लेकर किए जा रहे प्रदर्शन में आखिरकार रेल्वे बोर्ड को जवाब देना ही पड़ा। इन चार दिनों में छात्रों को मंदिर मार्ग थाने में उठाकर डिटेन तक किया गया था। शुक्रवार को रेल्वे बोर्ड के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अंगराज मोहन ने प्रदर्शनकारी छात्रों और युवा हल्ला बोल के प्रतिनिधि से मुलाकात की। जब छात्रों ने ग्रुप डी परीक्षा के आवेदन फॉर्म में फोटो और सिग्नेचर के नाम पर फॉर्म रिजेक्ट किए जाने की बात उनसे कही तो अंगराज मोहन ने कहा कि यदि किसी छात्रों को लगता है कि उसका फॉर्म गलत तरीके से रिजेक्ट किया गया है तो वो अपने जोनल रेल्वे बोर्ड को मेल करके समस्या बताए और उस पर उचित कार्रवाई का आश्वासन भी दिया। दोस्तों, दरअसल आप सभी को बता दें, modification link जारी करने की मांग पर अंगराज मोहन ये कहते हुए साफ मुकर गए कि पिछले साल भी यह लिंक देना रेलवे की एक गलती थी जिसे वो इस साल नहीं दोहराएंगे। उनका मानना यह है कि modification link देने से नकल में वृद्धि हुई थी और पुलिस विभाग ने उन्हें इस बार लिंक न देने की गुजारिश की है। दोस्तों, बहुत बड़ी अपडेट आई है, RAILWAY GROUP D अभ्यर्थियों के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ हो रहा है। दोस्तों, तकरीबन पाँच लाख अभ्यर्थियों के फॉर्म फोटो और सिग्नेचर की वजह से रिजेक्ट हुए, जबकि उन्होंने सेम फोटो और सिग्नेचर RRB NTPC का फॉर्म भरते वक्त किया था और वहां पर उनका फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है और RAILWAY GROUP D का फॉर्म उनका रिजेक्ट हुआ है। पाँच लाख अभ्यर्थियों का करियर दाव पर लगा हुआ है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर कुछ छात्र ऐसे जिन्होंने इलाहाबाद हाईकोर्ट में इस मामले को लेकर केस भी दायर किया है और इसकी सुनवाई अब जल्दी होने वाली है। यह दोस्तों, कोर्ट में क्या अपडेट आता है इसके बारे में हम आपको नेक्स्ट वीडियो में जानकारी देंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल बटन पर क्लिक करें ताकि कोर्ट में जो भी अपडेट आए वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में देंगे। दोस्तों, आप सभी को बता दें, रेल्वे बोर्ड का साफ-साफ कहना है कि ग्रुप डी छात्रों को नहीं दिया जाएगा modification link, लेकिन दोस्तों आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताएं और आपको भी लगता है कि RAILWAY GROUP D छात्रों को एक मौका दिया जाना चाहिए, modification link एक्टिवेट किया जाना चाहिए, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी तक जानकारी पहुंच सके। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले।